दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप सबका अपना चैनल '10th Masti में। आज आप इस वीडियो में बाल विकास एवं शिक्षा शास्त्र के बारे में कुछ पढ़ेंगे और अभी जो है हम कुछ 30 प्रश्नों का सीरीज लेकर आए हैं। जिस प्रश्न को आप कर लेते हैं तो आने, आगे आने वाली हर एक एग्जाम को आप फाइट कर जाइएगा। तो चलिए शुरुआत करते हैं। इसमें है कि मिश्रित आयु वर्ग वाले विद्यार्थियों की कक्षा से व्यवहार रखने वाले शिक्षक, मिश्रित आयु वर्ग वाले विद्यार्थियों की कक्षा से व्यवहार रखने वाले शिक्षक के लिए डैश का ज्ञान सर्वाधिक महत्वपूर्ण है। तो शिक्षक के लिए किसका ज्ञान सर्वाधिक महत्वपूर्ण है, तो चलिए देख लेते हैं। ऑप्शन है, पहला है ऑप्शन, पहला ऑप्शन है कि उनके अभिभावकों का व्यवसाय, अभिभावक के व्यवसाय से कुछ लेना देना नहीं है शिक्षक को, इसलिए ये क्या हो जाएगा, रॉन्ग हो जाएगा, ये तो गलत है। दूसरा है सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, सांस्कृतिक पृष्ठभूमि, दू-, दूसरा है सामाजिक आर्थिक पृष्ठभूमि, तीसरा है सांस्कृतिक पृष्ठभूमि और चौथा है विकासात्मक अवस्था। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर 4, विकासात्मक अवस्थाएं। क्या होगा, विकासात्मक अवस्थाएं। इसका क्या होगा, राइट आंसर हो जाएगा विकासात्मक अवस्थाएं। चौथा प्रश्न, चौथा ऑप्शन हो जाएगा। आगे आते हैं, देखते हैं दूसरा क्वेश्चन क्या कर रहा है। किशोर डैश का अनुभव कर सकते हैं। तो ब-, किशोर जो होता है डैश का अनुभव कर सकते हैं। किशोरावस्था में रहने वाले को किशोर कहते हैं। किशोर में लड़का और लड़की दोनों आ सकते हैं। तो इसमें पहला ऑप्शन है कि बचपन में किए गए अपराधों के प्रति डर का भाव। तो बचपन में किए गए अपराधों के प्रति डर का भाव ये गलत हो जाएगा। दूसरा है आत्मसिद्धि के भाव, माने अपना काम हो जाए दूसरा के काम हो या नहीं हो, ये कह रहा है। तीसरा कह रहा है कि जीवन के बारे में परि-, परितृप्ति, माने सिर्फ अपने बारे में सोचना, अपने जीवन के बारे में सोचना, ये कहीं से सही नहीं है। इसमें क्या है, दुश्चिंता एवं स्वयं से सरोकार, तो यह तनाव की अवस्था होता है, आंधी और तूफान की अवस्था होता है कौन, यानी किशोरावस्था। तो इसमें जो दुश्चिंता उसको रहता ही है, तनाव रहता ही है, दुश्चिंता भी एक प्रकार का तनाव है और स्वयं से सरोकार रहता है, अपने लाइफ के बारे में वह सोचता रहता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 4, दुश्चिंता और स्वयं से सरोकार, इसका राइट आंसर हो जाएगा। चलिए अब देख लेते हैं तीसरा प्रश्न। कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है। निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है कि विकास की सभी प्रक्रियाएं, विकास की सभी प्रक्रियाएं अंतर संबंधित नहीं हैं, लेकिन विकास की सभी प्रक्रिया अंतर संबंधित होते हैं। तो ए ऑप्शन भी गलत हो जाएगा। ए ऑप्शन क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। दूसरा है विकास की सभी की विकास दर समान नहीं होती है। तो ये बात सही है कि जितने भी लोग हैं सबकी विकास दर समान नहीं होती है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 2, ऑप्शन नंबर 2।
सभी की विकास दर समान नहीं होती है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर चार देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर चार कहता है कि शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में, शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है। माने पर्सनल रूप से जो है व्यक्तिगत रूप से ध्यान देना महत्वपूर्ण है, क्योंकि बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीके से सीखते हैं। राइट आंसर इसका यही होगा कि बच्चों की विकास दर जो है अलग अलग होती है और वह भिन्न भिन्न तरीकों से सीख सकते हैं। चलिए इसको होल्ड करके आगे वाला ऑप्शन भी देख लेते हैं। विद्यार्थी हमेशा समूहों में ही बेहतर करते हैं, तो विद्यार्थी समूह में बेहतर करते हैं, लेकिन जोर दिया देकर कहा जा रहा है कि हमेशा समूहों में बेहतर करते हैं, तो ये गलत आंसर होगा। और इसका क्या होगा, आगे कहता है शिक्षण प्रशिक्षण कार्यक्रम में ऐसा ही बताया गया, ऐसा नहीं है, ये गलत है। आगे है इसमें प्रत्येक विद्यार्थी को अनुशासित करने के लिए शिक्षकों को बेहतर अवसर मिल जा मिल गया जाए। तो सबसे पहली बात है विद्यार्थी को अनुशासित नहीं रखना, ऐसा नहीं कि विद्यार्थी को कठोर दंड देना है, ये सब रहेगा तो निगेटिव टैग वर्ड होता है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन कि बच्चों की विकास दर भिन्न होती है और वे भिन्न तरीकों से सीख सकते हैं। आगे अब पांचवा क्वेश्चन की तरफ हम चलते हैं कि पांचवा क्वेश्चन क्या कह रहा है। बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न है ये भी। <coughs> इसमें कह रहा है कि हिंदी के हिंदी के पांचवा क्वेश्चन है कि हिंदी के अक्षरों को बालक किस आयु में पहचानने लगता है। तो हिंदी के अक्षरों को बालक जो है पूर्व बाल्यावस्था में पहचानने लगता है। तो पूर्व बाल्यावस्था की आयु अवधि होता है तीन से छः वर्ष। तो तीन वर्ष में तो वह सीखना शुरू करेगा, पहचानना शुरू करेगा। तो वह कब तक पहचान जाएगा? तो चार वर्ष की आयु में पहचानने लगता है। हिंदी के अक्षरों को बालक जो है चार वर्ष की आयु में क्या करता है, पहचानने लगता है। हिंदी की अक्षरों को जो है बालक चार वर्ष की आयु में पहचानने लगता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, चार वर्ष की आयु में। आगे है क्वेश्चन नंबर छः कह रहा है कि गर्भ में बालक को विकसित होने में कितने दिन लगते हैं। तो गर्भ में बालक को विकसित होने में दो सौ अस्सी दिन लगते हैं। यदि महीना में रहेगा तो हम लिख सकते हैं कि नौ महीना दस दिन, अर्थात जो है दो सौ अस्सी दिन लगते हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, दो सौ अस्सी दिन। तो चलिए देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर सात। कहता है क्वेश्चन नंबर सात में कह रहा है कि नवजात शिशु का भार क्या होता है। नवजात शिशु का भार होता है कितना होता है, छः पाउंड, सात पाउंड, आठ पाउंड, नौ पाउंड। इसका राइट आंसर होगा आठ पाउंड। इसका राइट आंसर होगा आठ पाउंड। अब कहता है विद्यालय पूर्व अवधि की आयु क्या है। तो विद्यालय पूर्व अवधि की आयु होता है एक से तीन वर्ष, एक से तीन वर्ष। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन।
अब आते हैं अगला क्वेश्चन कह रहा है कि किशोरावस्था की होती है, तो ऐसे तो बारह से अठारह है, लेकिन इसमें बारह से अठारह एक भी ऑप्शन नहीं है, तो इसमें हो जाएगा तेरह से अठारह हो जाएगा, ऑप्शन नंबर दो हो जाएगा, तेरह से अठारह वर्ष। चलिए अब कहता है दसवां क्वेश्चन कि एक पाँचवीं कक्षा के छात्र कक्षा रूटीन में कितना होना चाहिए, पाँचवीं कक्षा के छात्र के कक्षा रूटीन में होना चाहिए। तो स्वाभाविक सी बात है, पाँचवीं कक्षा है तो पाँच पीरियड होंगे और रूटीन एक पीरियड होता है पैंतालीस मिनट का, तो प्रत्येक पीरियड कितना होगा, प्रत्येक पीरियड पैंतालीस मिनट का होता है और पाँच पीरियड होगा, कितना होगा, पाँच पीरियड होगा। अगर चौथी में पूछ देगा तो चार पीरियड होगा और पैंतालीस मिनट के चार पीरियड होगा। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, पैंतालीस मिनट के पाँच पीरियड, क्योंकि एक पीरियड पैंतालीस मिनट के होते हैं और पाँचवीं कक्षा इसलिए पाँच पीरियड उसमें होंगे। चलिए अब देख लेते हैं अगला क्वेश्चन, बड़ा ही इंपॉर्टेंट प्रश्न सब है। कहता है कि प्राथमिक स्तर पर एक शिक्षक में निम्न में से किसे सबसे महत्वपूर्ण विशेषता मानना चाहिए। अब बताइए, पहला ऑप्शन इसका दिया हुआ है कि पढ़ाने की उत्सुकता, तो यह बात गलत नहीं है, बच्चों में शिक्षकों में पढ़ाने की उत्सुकता होनी चाहिए, लेकिन सबसे अधिक कौन महत्वपूर्ण है ये ध्यान देना है। दूसरा है धैर्य और दृढ़ता, तीसरा है शिक्षण पद्धति और विषयों के ज्ञान में दक्षता। दक्षता तो आज तक नहीं हुआ है किसी में, दक्ष निपुण कोई नहीं होता है, इसलिए ये आंसर तो होगा नहीं। और कहता है अति मानक भाषा में, मानक यानी स्टैंडर्ड शब्दों में जो रहता है तो वो सब निगेटिव टैग वर्ड होता है, तो इसका राइट आंसर होगा धैर्य और दृढ़ता, क्योंकि शिक्षक में धैर्य होना चाहिए, दृढ़ता होना चाहिए, तभी वह सही से माने उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस, आत्मविश्वास जितना ऊंचा होगा वह अच्छे से शिक्षण कार्य कर सकता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, धैर्य और दृढ़ता, धैर्य और दृढ़ता। चलिए अब देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर बारह। क्वेश्चन नंबर बारह क्या कहती है, क्वेश्चन नंबर बारह, निम्नलिखित में से कौन सा विद्यार्थियों की सृजनात्मकता का पोषण करता है? पहला है कि अच्छी शिक्षा के व्यवहारिक मूल्यों के लिए शिक्षार्थियों का शिक्षण। दूसरा है प्रत्येक विद्यार्थी की अंतर्जात प्रतिभाओं का पोषण करना एवं प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना। माने प्रत्येक विद्यार्थी के अंतर्जात प्रतिभा कहता है कि उसके अंदर छुपी हुई प्रतिभाओं को खोजना और उसे प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना। तीसरा देख लेते हैं कि विद्यालय जीवन के प्रारंभ में उपलब्धियों के लक्ष्यों पर बल देना, बल देना, जोर देना, ये सब क्या है, नेगेटिव टैग वर्ड है, तो ये तो होगा नहीं। परीक्षा में अच्छे अंकों के लिए विद्यार्थियों की कोचिंग कराना, ये भी गलत है, इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर, इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। क्या होगा? ऑप्शन नंबर दो होगा। विद्यार्थी की अंतर्जात माना अंदर के छुपी हुई प्रतिभाओं का पोषण करना और प्रश्न करने के अवसर उपलब्ध कराना। आगे देख लेते हैं कि बच्चों के संज्ञानात्मक विकास को सबसे अच्छे तरीके से कहाँ परिभाषित किया जा सकता है। बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ऐसा प्रश्न कितना बार रिपीट हो चुका है। तो पहला है खेल के मैदान में। तो खेल के मैदान में ही बच्चों का संज्ञानात्मक विकास होता है, लेकिन सिर्फ खेल के मैदान में तो नहीं होता है। दूसरा है विद्यालय एवं कक्षा में, ऑडिटोरियम में और घर में, घर में भी होता है, लेकिन जितना अच्छा से विद्यालय और कक्षा में बच्चों का संज्ञानात्मक विकास होता है उतना कहीं नहीं हो पाता है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, विद्यालय एवं कक्षा में। चलिए अब आगे देखते हैं कि निम्न में कौन सा पियाजे के अनुसार बौद्धिक विकास का निर्धारक तत्व नहीं है। तो इसमें देखिएगा पियाजे महोदय ने कौन कौन सा वर्ड दिया था, इसके बारे में अगर जान जाइएगा तो एकदम आसान है। पहला है सामाजिक संरचना, दूसरा है अनुभव, तीसरा है संतुलनीकरण, इनमें से चौथा इनमें से कोई नहीं। तो अनुभव के आधार पर तो वह बोला था, संतुलन के बारे में बैलेंस जिसमें संतुलन है, संतुलन के बारे में ही बोला था, लेकिन सामाजिक संचरण के बारे में वह नहीं बोला था। सामाजिक संचरण के बारे में वाइगोत्स्की महोदय ने बोला था। इसलिए पियाजे के अनुसार यही एक सामाजिक संरचना है जो निर्धारक तत्व नहीं हो सकता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, सामाजिक संचरण। आगे है बालकों की सोच अमूर्तता की अपेक्षा मूर्त अनुभवों एवं प्रत्ययों से होती है। तो यह मूर्त मूर्त अनुभव के बारे में बता रहा है। तो मूर्त अवस्था संक्रियात्मक अवस्था जो होता है पियाजे के अनुसार सात से बारह वर्ष तक होता है। क्या होता है? सात से बारह वर्ष तक की अवधि में होता है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, सात से बारह वर्ष। चलिए अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सोलह की तरफ। इसमें कहता है विकास के संदर्भ में निम्न में कौन सा कथन सत्य नहीं है। पहला कह रहा है कि विकास की प्रत्येक अवस्था अपने में खतरे हैं। अच्छा, ये बात भी सही है। विकास उकसाने बढ़ावा देने से नहीं होता है। अच्छा, और आगे कहता है विकास सांस्कृतिक सांस्कृतिक परिवर्तनों से प्रभावित होता है। चौथा है विकास की प्रत्येक अवस्था की अपनी विशेषता होती है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, ऑप्शन नंबर दो, बढ़ावा देने से नहीं होता है। माने बढ़ावा देने से होता है, लेकिन इसमें कह रहा है कि उकसाने और बढ़ावा देने से नहीं होता है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा, निगेटिव क्वेश्चन है तो यही हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, विकास उकसाने बढ़ावा देने से नहीं होता है।
चलिए क्वेश्चन नंबर सत्रह की तरफ बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर सत्रह कहता है निम्नलिखित में से कौन सा विकासात्मक कार्य उत्तर बाल्यावस्था के लिए उपयुक्त नहीं है। तो उत्तर बाल्यावस्था सात से बारह वर्ष का होता है, सात से बारह वर्ष होता है, तो इसमें क्या होता है, उपयुक्त नहीं है कहता है। तो पहला ऑप्शन कहता है कि सामान्य खेलों के लिए आवश्यक शारीरिक कुशलताएं सीखना, दूसरा है पुरुषोचित या स्त्रीयोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना, तीसरा है व्यक्तिगत आत्मनिर्भरता प्राप्त करना, और चौथा है हम उम्र के बालकों के साथ रहना। तो इसका राइट आंसर होगा पुरुषोचित और स्त्रियोचित जो है सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना, यही जो है उपयुक्त नहीं माना जाता है, क्योंकि यह जो है किशोरावस्था में ये गुण पाया जाता है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो, पुरुषोचित या स्त्रियोचित सामाजिक भूमिकाओं को प्राप्त करना। आगे कहता है, देखिएगा विकास से संबंधित बहुत सारे प्रश्न पूछे जाते हैं। इसमें कह रहा है कि विकास का अर्थ है, विकास का अर्थ है, पहला कहता है परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, अच्छा, दूसरा कहता है अभिप्रेरणा के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, तीसरा है अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला, चौथा है परिपक्वता एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की श्रृंखला। अब देखिए विकास जो होता है परिवर्तनों की श्रृंखला होती है, लेकिन इसमें दूसरा ऑप्शन में कह रहा है कि अभिप्रेरणा के फलस्वरूप, तो अभिप्रेरणा के फलस्वरूप भी जो परिवर्तन होते हैं तो उसमें भी विकास होती है, लेकिन इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन। क्यों? क्योंकि इसमें अभिप्रेरणा और अनुभव दोनों को शामिल किया गया है। तो अभिप्रेरणा दूसरों से प्रेरित होकर और खुद के अनुभव से यदि कोई कार्य करता है तो उसका विकास जो है तेजी से होता है, तो इसमें दोनों होगा। और चौथा ऑप्शन भी तीसरा को होल्ड करके हम देख लेते हैं। चौथा कहता है परिपक्वता। परिपक्वता आज तक जो है किसी में नहीं हुआ है। परिपक्वता एवं अनुभव जो है विकास कोई व्यक्ति पूर्ण परिपक्व नहीं होता है, इसलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर तीन, अभिप्रेरणा एवं अनुभव के फलस्वरूप होने वाले परिवर्तनों की उत्तरोत्तर श्रृंखला। अब कहता है खिलौने की आयु कहा जाता है, तो खिलौने की आयु जो है पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है। खिलौने की आयु जो है पूर्व बाल्यावस्था को कहा जाता है, इसलिए राइट आंसर इसका हो जाएगा ऑप्शन नंबर एक।
अब आगे है क्वेश्चन नंबर बीस। क्वेश्चन नंबर बीस कहता है निम्नलिखित में से कौन सी पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है? तो पूर्व बाल्यावस्था की विशेषता नहीं है। पहला ऑप्शन कहता है दल समूह में रहने की अवस्था, दूसरा अनुकरण करने की अवस्था, तीसरा है प्रश्न करने की अवस्था, चौथा है खेलने की अवस्था। तो इसमें खेलने की अवस्था नहीं होगा, यही है राइट आंसर ऑप्शन नंबर चार। अब कहता है इक्कीसवां क्वेश्चन, उत्तर बाल्यावस्था में बालक भौतिक वस्तुओं में के किस आवश्यक तत्व में परिवर्तन समझने लगता है? तो वह द्रव्यमान में, संख्या में और क्षेत्र तीनों में परिवर्तन समझने लगता है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, क्योंकि पहला में सिर्फ द्रव्यमान है, दूसरा में द्रव्यमान और संख्या, तीसरा में क्या है, संख्या सिर्फ है, इसलिए तीनों के बारे में समझता है, इसलिए राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, द्रव्यमान, संख्या और क्षेत्र के बारे में। आगे कहता है बाल विकास का क्या अर्थ है? बाल विकास का अर्थ है, पहला कहता है बालक की लंबाई, मोटाई और चौड़ाई में विकास, बालक का बौद्धिक विकास, दूसरा कहता है, तीसरा कहता है बालक का सर्वांगीण विकास, चौथा कहता है बालक का विकास। तो इसमें बालक का सर्वांगीण विकास सिर्फ एक विकास लंबाई, चौड़ाई, मोटाई के विकास से नहीं होता, उसके बौद्धिक विकास भी, मानसिक विकास भी होना चाहिए, इसलिए बालक का सर्वांगीण विकास होगा। सर्वांगीण में सभी विकास संभव शामिल हो जाते हैं, इसलिए बाल विकास का अर्थ है बालक का सर्वांगीण विकास। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर तीन, बालक का सर्वांगीण विकास। अब कहता है शैशवावस्था में बालक का भार बालिका से, शैशवावस्था में बालक का भार बालिका से क्या होता है, अधिक होता है। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो। अब कहता है चौबीसवां क्वेश्चन, बाल्यावस्था में शिक्षा का स्वरूप निश्चित करते समय निम्न में से किन बातों का ध्यान रखना चाहिए? पहला है बालक की भाषा के ज्ञान पर बल दिया जाना चाहिए। दूसरा कहता है उसकी पुस्तकों की विशेष सामग्री में रोचकता और विभिन्नता होनी चाहिए। तीसरा कहता है विद्यालय के विभिन्न प्रकार के रचनात्मक कार्यों की व्यवस्था होनी चाहिए। चौथा कहता है उपयुक्त में से सभी, तो सब बात होना चाहिए, इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा उपयुक्त सभी, ऑप्शन नंबर चार। पच्चीसवां क्वेश्चन कहता है बाल मनोविज्ञान की व्यवहारिक उपादेयता है। पहला है समुचित निर्देशन के लिए व्यवहारिक उपाय बता सकता है, दूसरा है बालक की अभिवृत्तियों का लाभ उठा सकते हैं, तीसरा है व्यक्तिगत कठिनाइयों का निवारण हो सकता है, चौथा है बालकों के व्यक्तित्व का विकास हो सकता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर वन, क्योंकि समुचित निर्देशन के लिए ही व्यवहारिक उपाय बता सकता है, इससे मनोविज्ञान की व्यवहारिक उपाय देता है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर वन।
आगे है, देखिए बड़ा इंपॉर्टेंट प्रश्न है, बच्चों के बारे में है कि शैशवावस्था के दो समान भय क्या क्या होते हैं। तो शैशवावस्था में जो होता है बच्चा, वह तो अपरिचित लोगों से डरता है, पहला बात है। दूसरा है वह अलग रहना नहीं पसंद करता है। तो चलिए हम देख लेते हैं इसका राइट आंसर क्या हो सकता है। पहला कहता है कि अपरिचित चिंता एवं अंधकार का भय। तो अपरिचित चिंता तो रहती है, ये बात सही है, लेकिन अंधकार का भय ऐसा बात नहीं है, तो ये हो जाएगा गलत हो जाएगा। इसका क्या है, ये तो गलत हो जाएगा। दूसरा है, पहला ऑप्शन गलत हो गया। दूसरा कहता है पृथकत्व चिंता, पृथकत्व चिंता रहती है, अंधकार का भय, दोनों तो एक ही है, तो ये भी क्या हो जाएगा, गलत हो जाएगा। आगे है तीसरा कहता है अंधकार का भय एवं गिरने का भय, तो ये भी गलत है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर होगा अपरिचित चिंता, माने अपरिचित लोगों से उसको डर लगता है, और उसका पृथकत्व का अर्थ होता है अलग रहना, अलग होने का भी चिंता उसे सताता है, रहता है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस की तरफ कि बालकों में सर्वप्रथम किस चिंतन का विकास प्रारंभ होता है। तो बालकों में सर्वप्रथम किस चिंतन का विकास होता है? पहला है कल्पनात्मक चिंतन, दूसरा है प्रत्यगात्मक चिंतन, चौथा है अनुमान चिंतन और प्रत्यक्ष, चौथा है प्रत्यक्षात्मक चिंतन। प्रत्यक्ष का अर्थ होता है सामने। तो वास्तव में बच्चों में सबसे पहले उसी बात को वह सोचता है जो उसके सामने होता है। सामने से जब ओझल होता है, उसके सामने से आंखों से जब ओझल होता है तो उस वस्तु को वह भूल जाता है। तो बालकों में सबसे पहले चिंतन जो होता है का विकास जो होता है प्रत्यक्षात्मक चिंतन होता है, माने प्रत्यक्ष रूप से जो देखता है उसी के विषय में वह सोचता है। तो इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर चार, प्रत्यक्षात्मक चिंतन। आगे कहता है अट्ठाईसवां क्वेश्चन, किशोरावस्था को जीवन का सबसे कठिन काल कहा जाता है। किशोरावस्था जीवन का सबसे कठिन काल होता है, इसमें शारीरिक परिवर्तन होता है और बालक अपने ऊपर नियंत्रण नहीं रख पाता है, बालक वीर पूजा पर करता है, बालक भाव प्रधान होता है। तो इसमें सभी ऑप्शन तो सही लग रहे हैं, लेकिन इसको हम कमेंट बॉक्स में आप लोग बताइएगा कि क्या होगा। ऐसे तो हम इसका आंसर चौथा लगा रहे हैं, इसका होगा बालक भाव प्रधान होता है, ये लगा रहे हैं। देखिए प्रश्न पर हमको डाउट लग रहा है, इसलिए आप लोग भी कमेंट करके हमें बताइएगा। चलिए आगे कहता है बाल मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है। बाल मनोविज्ञान में अध्ययन किया जाता है, पहला है बालक के व्यवहार का, दूसरा है गर्भकालीन अवस्था से परिपक्वता तक। तो वास्तव में बाल मनोविज्ञान में होता है गर्भकालीन अवस्था से परिपक्वता तक, माने विकास जो है निरंतर चलने वाली प्रक्रिया है, और यह जो होता है गर्भावस्था से प्रारंभ होता है और परिपक्वता तक जाती है। परिपक्वता माने जीवन पर्यंत जो है चलती रहती है। इसलिए इस प्रश्न का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर दो, गर्भकालीन अवस्था से परिपक्वता तक होगा।
चलिए इस सीरीज का लास्ट क्वेश्चन पढ़ रहे हैं और ध्यान दीजिएगा, ये सभी तीस प्रश्न कर लेते हैं तो आपको आगे आने वाले सीटेट एग्जाम में कोई कठिनाई नहीं होने वाली है। और इस तरह की और भी हम सीरीज लेकर आएंगे। तब तक लास्ट क्वेश्चन हम देख लेते हैं। कहता है निम्न में किससे किसने शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल माना है? तो ये तो मनोवैज्ञानिक का है, तो इसका होगा वैलेंटाइन महोदय ने जो है शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल कहा है। शैशवावस्था को सीखने का आदर्श काल वैलेंटाइन ने कहा है। और मुझे उम्मीद है कि ये सीरीज जो है Bal Vikas की एक सीरीज जो है पेपर वन और पेपर टू दोनों के लिए वरदान साबित होने वाली है। और मुझे उम्मीद है कि आपको यह जानकारी जो है अच्छी लगी होगी। इस तरह की और भी वीडियो यदि देखना चाहते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, दोस्तों से शेयर करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Thank you for watching.